Hello friends, welcome back to my channel and thank you so much मेरी लास्ट वीडियो को डिलीवरी ब्रेज़ा डिलीवरी की वीडियो को इतना लाइक करने के लिए, उसको इतना देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि ये गाड़ी मेरे को कितने की पड़ी। मेरे को उसमें कमेंट आया था कि ये एल एक्स आई आपको कितने की पड़ी है, क्या डील रही है। मैंने उसमें प्राइस बताया था, बट वो प्राइस मेरे को कैसे पड़ा, क्योंकि इतने प्राइस में गाड़ी मिल नहीं रही है ये वाली, तो मुझे कैसे डिस्काउंट मिला, मैंने किस किस से किस किस से बात करी, कौन कौन से Dealership पे गया और फाइनली मैंने किस डीलर से ये गाड़ी ली है, परचेज़ करी है। तो ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो के एंड तक एंड में मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या वो ट्रिक्स हैं, क्या वो टिप्स हैं जिसकी वजह से आपको अच्छी बेहतर डील मिल सकती है। क्योंकि ये गाड़ी मैंने जैन में ली है और दिसंबर और जैन का ऐसा टाइम होता है कि लोग बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि मेरे को दिसंबर में गाड़ी लेनी चाहिए कि जैन में गाड़ी लेनी चाहिए। तो मेक श्योर इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें क्योंकि इसमें आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें मिलने वाली हैं। So let's get started. तो हम यहाँ पे Ranamotors, MagicAuto, DDmotors सबके पास में गए और सबसे हमने Dealership चेक करी कि आ, कितना हमें अच्छी डील मिल सकती है। तो इस गाड़ी का जो एक्स शोरूम प्राइस था वो seven lakh thirty four thousand था और इसमें आपका रजिस्ट्रेशन चार्जेस था वो कुछ fifty two thousand plus fifteen hundred is like H P charges और आपके इंश्योरेंस वगैरह है, बेसिक किट्स हैं और फास्टैग है और आपका ऑटो कार्ड है, एक्सटेंडेड वारंटी है, कई सारी चीज़ें हैं। तो फाइनली जो गाड़ी मेरे को पड़ रही थी, जो टोटल प्राइस पड़ रहा है वो eight lakh thirty seven thousand पड़ता है, eight lakh thirty seven thousand. अभी इसमें कोई डिस्काउंट नहीं है, ये प्रॉपर गाड़ी का प्राइस है जो आ, क्या नाम से स्टैंडर्ड है, जो प्राइस स्टैंडर्ड है ये वो वाला प्राइस है। उसके बाद में इसमें क्या है कि आपको कैश डिस्काउंट मिल रहा है। आ, ये एवरी मंथ ये चेंज हो रहा है। ये ट्वेंटी थाउजेंड था सबसे पहले जब इनका स्टार्टिंग प्राइस आया था, उसके बाद ट्वेंटी थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड आया, फिर ये टेन थाउजेंड आया। तो इस तरीके से इनके डिस्काउंट ना डिक्रीज़ होते रहे, जैसे कि अक्टूबर में, फिर नवंबर में कम हो गया, फिर दिसंबर में और कम हो गया, इस तरीके से। तो अगर मैं इसमें फिफ्टीन थाउजेंड अपना डिस्काउंट हटा दूँ तो ये गाड़ी मेरे को पड़ती है eight lakh twenty two thousand something. तो ये मेरा एक अमाउंट बन गया था। एंड आफ्टर that मैंने उनसे बार्गेनिंग करी कि सर आप बताइए कि मेरे को फाइनल प्राइस क्या पड़ेगा, क्योंकि इस प्राइस पे मेरे को राणा वाले भी दे रहे हैं, इस प्राइस पे मेरे को MagicAuto भी दे रहा है और इसी प्राइस में मेरे को डीडी मोटर भी दे रहा है। कुछ दो दो चार हज़ार का ऊपर नीचे था। तो फाइनली मैंने उनसे बात करी कि आप मेरे को कितनी अच्छी डील दे सकते हैं। तो उन्होंने आ, अपने मैनेजर्स वगैरह से पूछा और थोड़ा सा डिस्कस किया। फिर उन्होंने ये कहा कि सर आप आ, क्या नाम से गाड़ी कब बुक करा सकते हैं, अगर आप इस गाड़ी को जल्दी से जल्दी बुक कराते हैं तो हम आपको सोच सकते हैं इतना डिस्काउंट देने के लिए। मैंने कहा ठीक है, आप मेरे को मेरे को बेस्ट डील दे दो जो मुझे चाहिए, उसके बाद में आप जैसे बोलोगे बुकिंग कराने के लिए, so I am ready for booking. तो उन्होंने कहा ठीक है। तो ये गाड़ी फाइनली मेरे को eight lakh thirty thirteen thousand पे फाइनल करी मैंने। तो आ, जैसे कि ये है मेरे पास, तो ये CompetentAutomobile से, ये अगर आपको कैमरे में नज़र आ रहा हो या मैं आपको ये बाद में डाल दूंगा, आप इसको आराम से देख सकते हैं। तो फाइनली मेरे को एट लाख थर्टीन थाउजेंड पे गाड़ी फाइनल हो गई और मैंने उनको फाइव थाउजेंड रुपीज़ दे के बुक करा दी। अच्छा, इसमें एक जो मेन बात है वो ये है कि ये गाड़ी मैंने जैन में ज़रूर ली है, बट इस गाड़ी को मैंने दिसंबर में, वो भी ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर को बुक करा दी थी। तो ये गाड़ी मैंने एक महीने पहले ले ली थी। तो ये उनका कहना था कि आ, क्या नाम से आपको बुक करानी पड़ेगी, तो मैंने बुक करा दी, दैट्स ओके। फाइनली ये बात हुई, मैंने उनसे ये बोला कि मेरे को ये गाड़ी दिसंबर में नहीं चाहिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता पंद्रह दिन के गैप में या बीस दिन के गैप में ये गाड़ी ट्वेंटी ट्वेंटी को हो जाए, तो मैं ये गाड़ी ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए चाहता था। तो उन्होंने ये बोला कि ठीक है, आपको सारी पेमेंट करनी होगी, आपकी सारी गाड़ी आज ही पेमेंट हो जाएगी, मतलब विद इन अ दिसंबर, और दिसंबर में भी अराउंड ट्वेंटी के आसपास ये सारी आपकी गाड़ी हो जाएगी, उसके बाद में हम कर सकते हैं। तो हमने कहा ठीक है। तो फिर मैंने मैंने ये सारी पेमेंट विद इन अ दिसंबर सारी इनकी पेमेंट कर दी और ये गाड़ी मेरी ओके हो गई। ये गाड़ी मैंने दिसंबर में पूरी ले ली, बट अब मेरे को ये गाड़ी रजिस्टर्ड करानी थी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। तो आ, मैंने इनको ये चीज़ बोल दी थी कि ये गाड़ी मेरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आरसी में डेट आनी चाहिए। तो इन्होंने ये गाड़ी सेकेंड ऑफ जनवरी को आरटी ऑफिस में पेपर भेजे। तो ये गाड़ी का जो रजिस्ट्रेशन है, अभी आरसी मेरे पास आई नहीं है, वो प्रोसेस में है, आई मीन वो डिस्पैच हो गई है, बट अभी स्टिल मेरे पास आई नहीं है। तो ये गाड़ी मेरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन की रजिस्ट्रेशन है। हाँ, ये मॉडल जो है मेरा, ये दिसंबर का मैन्युफैक्चर है, इसमें कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है। वैसे तो उस चीज़ में ही फ़र्क नहीं पड़ता, बट अगर जैसे आप लॉन्ग टर्म के लिए गाड़ी ले रहे हो तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। बट अगर आप जैसे जल गाड़ी आपने ली और दो चार साल में आपको बेचना है, तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है कि आपकी गाड़ी दिसंबर की है, जैन की है, फेब की है, तो इस चीज़ का ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है वहाँ पे। बट ठीक है, स्टिल अगर मेरे को पंद्रह दिन के गैप में मैं गाड़ी ले रहा हूँ, और वैसे भी वो ऐसा पेंडेमिक चल ही रहा है, अभी पेंडेमिक स्टिल ऑन है, तो मेरे को वैसे भी कहीं जाना नहीं था, हमारे ऑफिसेज वगैरह भी अभी ओपन नहीं हुए हैं, तो इस वजह से मैंने ये गाड़ी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में रजिस्ट्रेशन कराना ठीक समझा। तो फाइनली मैंने पंद्रह तारीख को मेरी ये रजिस्ट्रेशन, उसकी डिलीवरी की डेट थी कि गाड़ी मेरी फिफ्टींथ ऑफ जैन को डिलीवर होगी, बट कुछ काम रह गया था, इस वजह से उसको सेवनटीन्थ ऑफ जैन को मैंने गाड़ी डिलीवर कराई। तो आ, ये सारा प्रोसेस रहा मेरा इसका आ, गाड़ी की Dealership का। तो मैंने इसकी कुछ पेमेंट कैश कर दी, बाकी ये मैंने गाड़ी फाइनेंस करा दी है। तो फाइनेंस के बाद जो भी मेरे को ये गाड़ी एक आधा डेढ़ जो भी ऊपर नीचे पड़ेगी, that is a different case. So finally ये गाड़ी मैंने CompetentAutomobile से ली है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका uh, डाल दूंगा, CompetentAutomobile MOTI NAGAR, और जिनसे मेरी बात हुई थी मैं उनका नाम, उनका नंबर सब कुछ उसमें डालूंगा, आप उसको देखिएगा। अगर आप कोई भी गाड़ी Maruti की प्लान कर रहे हैं तो उन पे ज़रूर जाइएगा, उनसे बात करिएगा। और इनके हाथ में काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, अगर आप इनसे काफ़ी अच्छे तरीके से बार्गेनिंग कर सकते हैं, if you have a good bargaining skills, तो आप काफ़ी अच्छी डील ले सकते हैं।
क्योंकि आ, मैंने बाकियों के पास गया था, राना के पास और आपका MagicAuto, DDmotors, तो इनसे भी मैंने बात करी थी, बट काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी। जैसे कि मेरे को गाड़ी दिसंबर में नहीं लेनी थी और what they are saying that कि सर अगर आप दिसंबर में ले रहे हो तो दिसंबर में आपको लेनी ही पड़ेगी, क्योंकि हम कोई भी गाड़ी होल्ड करके नहीं रख सकते इतने टाइम तक। बट इन्होंने ये चीज़ एग्री करी, इन्होंने मेरी गाड़ी मैंने 12 तारीख को बुक कराई दिसंबर में और 15 तारीख को, 17 तारीख को मैं जैन में ले रहा हूँ, तो इन्होंने ऑलमोस्ट एक महीने के लिए गाड़ी मेरी होल्ड करी। तो इनके हाथ में काफ़ी सारी चीज़ें होती है, अब कौन सा डीलर आपके लिए कितना एग्री करता है चीज़ों को, that is a different case, तो वो एक बार देखने वाली चीज़ है। तो इस वजह से मेरे को काफ़ी अच्छी डील मिला इस चीज़ के लिए, तो हाँ मतलब काफ़ी अच्छा था यहाँ से। फाइनली मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप जब भी कोई भी गाड़ी लीजिए, नॉट ओनली फॉर Maruti, आप कोई भी गाड़ी लेने जा रहे हैं तो आप पहली बात तो सर्चिंग ज़रूर करिए, क्योंकि मैंने इस गाड़ी के लिए, जैसे मैंने आपको बताया कि मैंने कोई Dealership नहीं छोड़ी, जितनी भी मेरे आसपास डीलर थे इनके Maruti के, मैं सबके पास गया और मैंने सबसे अच्छे से डीलिंग करी और सबने मेरे साथ भी काफ़ी अच्छी डीलिंग करी। बट जो मेरे को बेस्ट पड़ी वो मेरे को फाइनली जो पड़ी आफ्टर टू मंथ, वो मेरे को ऐसा कुछ मिला, क्योंकि मेरा पूरा नवंबर मुझे याद है, मैंने पूरे पूरा नवंबर सर्च करता रहा हूँ कि कहाँ पे मेरे को कितनी अच्छी डील मिल जाए, तो मेरा पूरा नवंबर इसमें गया और फाइनली दिसंबर में मैंने गाड़ी अपनी बुक कर दी, सब कुछ ओके हो गया। This is the video for today और इन फ्यूचर काफ़ी सारी वीडियोस आने वाली हैं। अभी इस गाड़ी में मैंने कुछ भी नहीं कराया, कुछ एक दो छोटे-छोटे काम कराए हैं, शायद हो सकता है आपको कुछ नज़र भी आ जाए यहाँ पे। अगर आपको कुछ ऐसा नज़र आता है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में डाल के बताइएगा कि हाँ ये चीज़ गाड़ी में नज़र आया मेरे को, तो इट्स ओके। तो आ, आपको और आगे नए नए और कंटेंट देखने के लिए आ, इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और please share the video and subscribe my channel. Thank you so much, thank you.